नमस्कार दोस्तों, मैं Rachna Roy Matrubharti में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करती हूँ। आज मेरा कहानी का शीर्षक है, वो जो नहीं कहा। ये कहानी आप लोग समझ सकते हैं नाम से ही, सीख, नसीहत और प्रेरणा से भरपूर है। वो जो नहीं कहा लघु कथा संग्रह पर आधारित है। श्रीमती स्नेह गोस्वामी जी ने ये कहानी बहुत ही सुंदर तरीके से लिखा है। सबसे बड़ी बात ये है कि ये कहानी जो है संग्रह आज के महिला वर्ग को देखकर ही लिखा गया है, समर्पित किया गया है उन नारी को, नारी के दायित्वों को, पारिवारिक स्थिति को देखते हुए, उनके साथ हुए अत्याचारों को देखते हुए और दिन भर मशीन बनी काम एकदम निर्मग्न होकर जो नारी करती है वो कोई भी नहीं कर सकता, एक पुरुष कभी भी नहीं कर सकता। ये सारा चीज़ स्नेह गोस्वामी जी ने बताया है, वो जो नहीं कहा। ये जो आपका कहानी है ये लघु कथा पर आधारित है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, मैं कहानी पूरा आप लोगों को नहीं बताऊंगी, मैं कहानी का सिर्फ संक्षिप्त में ही बताऊंगी, उसका सारांश ही बता रही हूँ। तो ये नारी को ही समर्पित है, नारी को समर्पित है इसलिए क्योंकि नारी का आज के इस स्थिति में नारी शक्ति जो नारी करती है अपने परिवार के लिए, अपने शादी के बाद अपने पति के लिए, अपने बेटे के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने सास ससुर के लिए, सबके लिए, सबके लिए एक जैसा ही समान कार्य वो करती है। निसंकोच होकर, निर्लोभ होकर, किसी भी चीज़ की कामना ना करते हुए, किसी भी चीज़ का इच्छा रुचि ना जाहिर करते हुए चुपचाप जो करती है वो करती है, नारी ही करती है। तो आज मैं वही चीज़ आप लोगों को बता रही हूँ। आप लोग पूरा कहानी पढ़ने के लिए Matrubharti में ज़रूर जाइए और ये कहानी पढ़िए, वो जो नहीं कहा। तो ये सीख, नसीहत और प्रेरणा से भरपूर कहानी है और जिसे लिखा है श्रीमती स्नेह गोस्वामी जी ने और ये लघु कथा संग्रह पर ही आधारित है। नारी से पूरा नारी के ही ऊपर ये कहानी लिखा गया है, उनके दायित्वों को लिखा गया है, उनके पारिवारिक स्थिति को देखते हुए लिखा गया है। हर चीज़, छोटी छोटी समस्याएं, बड़ी समस्या, सब चीज़ को बनाया गया है। चलिए दोस्तों, मैं अब समाप्त करती हूँ। नमस्कार।